सो फ्रेंड्स, अभी हो रहे हैं मॉर्निंग के साढ़े आठ नौ बज रहे हैं अभी, और हम कर रहे हैं नाश्ता। तो नाश्ते में मैंने बनाया है पोहे और जो मोठ है यानी जो मूंग हो है हरी, उसका उसड़, और है साथ में चाय। एंड हमारे यहाँ नाश्ते के साथ में ही चाय पीना पसंद करते हैं, इसलिए मैंने चाय भी साथ में ही बना लिया है यहाँ पर। और यहाँ देखो कुहू मैडम की सुबह सुबह मस्ती, बस सो के उठी है और उठने के बाद में मस्ती कर रही थी कुहू दादी के साथ में। तो यहाँ पर मैं, मम्मी और कुहू के पापा कर रहे थे नाश्ता, और पापा और छोटे भैया थोड़ा बिज़ी थे, तो पापा और भैया थोड़ी देर के बाद में आएंगे नाश्ता करने के लिए यहाँ पर। ओह ये लो, पापा तो आ गए। और पापा को मैं जब नाश्ता दे रही थी तो पापा थोड़ा सा नहीं हाँ नहीं हाँ कर रहे थे, क्योंकि पापा पोहे पापा को पसंद नहीं है, तो पापा पोहे खाना पसंद नहीं करते हैं, इसलिए पापा मना कर रहे थे। बट हमने बोला कि खा लो, तो फिर पापा ने ले लिया प्लेट और खा रहे थे पापा। और भैया ऑफिस के लिए रेडी हो रहे थे, तो भैया तो यहाँ नहीं थे, वो आएंगे बाद में। तो बस यहाँ पर हमारी कुछ बातें चालू थी फैमिली के साथ में। और वैसे भी बातें करने के लिए सही समय हमें यही मिलता है जब हम फैमिली के साथ में बैठते हैं, नाश्ता करते हैं या खाना खाते हैं, तो यही टाइम हमारे पास होता है हम सब लोगों के पास में। अदरवाइज़ बाकी टाइम तो सब लोग अपने अपने काम में ही बिज़ी होते हैं। तो बस वही कर रहे थे हम लोग, बातें भी कर रहे थे और नाश्ता भी हो रहा था। और उसके बाद मुझे बनाना है खाना यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि नाश्ता बनाने के बाद सॉरी नाश्ता करने के बाद मुझे बनाना है खाना, क्योंकि भैया जाने वाले हैं ऑफिस, इसलिए मैंने झटपट से नाश्ता नाश्ता किया और मैं आ गई थी रोटी बनाने के लिए। तो बस वही कर रही थी मैं, यहाँ बना रही थी रोटियाँ। रोटियाँ बनाने के बाद में वही है मेरा काम, कुहू की मालिश, बाकी के छोटे मोटे दूसरे काम। और वैसे भी आप लोग तो सभी जानते ही होंगे, खाने में सबसे ज़्यादा टाइम सिर्फ लगता है तो रोटियां बनाने के लिए ही लगता है। बाकी तो सारे सब्जी चावल जो भी होता है बहुत जल्दी जल्दी बन जाता है, लेकिन रोटियों को बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो इसलिए रोटी भी मैं फटाफट से बना लूँगी, फिर बनाऊँगी, फिर करूँगी मैं अपने बाकी के काम।
सो, मैं सोच रही थी कि रोटियां बनाने के बाद मैं पहले कर लूँगी कुहू की मालिश, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था। लेकिन आ, मैंने लगे लगे गैस क्लीन कर लिया, गैस पट्टा वगैरह क्लीन कर लिया, क्योंकि फिर उधर जाती और इधर आती तो मुझे और टाइम लग जाता है। इसलिए मैंने सोचा कि रोटियां बनाने के बाद में मैं लगे लगे ही गैस वगैरह क्लीन कर लेती हूँ, फिर मेरा किचन का सारा काम निपट जाएगा और उसके बाद मैं करूँगी कुहू की मालिश अच्छे से आराम से। तो बस यहाँ पर गैस और किचन अच्छे से कर लेते हैं पूरा क्लीन। तो फाइनली किचन वगैरह हो गया है क्लीन और उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पर कुहू की मालिश करने। और देखिए कुहू मैडम मोबाइल पकड़ी हुई है हाथ में और मालिश करवा रही है, क्योंकि कुहू बिल्कुल भी मालिश नहीं करने दे रही थी, बहुत ज़्यादा रो रही थी। इसलिए मैंने मोबाइल में उसे चिड़िया रानी वाला सॉन्ग लगा के दिया था, तो वो देख रही थी और तभी मुझे मालिश करने दे रही थी। इसलिए बस मैं उसे सॉन्ग लगा के दिया था और फिर मैं मालिश कर रही थी। और थोड़ी देर के बाद में मैंने मोबाइल भी उसके हाथ से ले लिया और फटाफट से मैंने उसकी मालिश कर दी यहाँ पर। और वैसे भी daily routine में कुछ काम ऐसे होते हैं जो हम बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते, जैसे सेम वैसा ही है कुहू की मालिश। कुहू की मालिश मैं बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकती हूँ, एटलीस्ट एक साल तक तो बिल्कुल भी नहीं। इसलिए मुझे अपनी घर के कामों के साथ में कुहू की तरफ भी उतना ही ध्यान देना होता है, कुहू की मालिश, नहलाना या फिर उसकी केयर करना। तो बस वही कर रही थी मैं यहाँ पर।
सो हेलो Friends, कैसे हैं आप लोग? आ, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और Friends अभी हो रहे हैं दोपहर के साढ़े बारह बज रहे हैं। मैं नहा के रेडी हो गई हूँ। एक्चुअली मॉर्निंग में मैंने ब्रेकफास्ट किया, उसके बाद में मैंने रोटी वोटी बनाई, कुहू की मालिश करी। उसके बाद मैंने ब्लॉग शूट नहीं किया क्योंकि आज है थर्सडे, मुझे पूजा करना था, थोड़े ज़्यादा काम थे, इसलिए मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि फटाफट से मुझे जल्दी जल्दी अपने काम निपटाने थे। तो मैं इसके बाद में जैसे कुहू का नहलाना हो गया, रूम क्लीन करना हो गया, ये सारी चीज़ें मैं शूट नहीं कर पाई इस व्लॉग में। और शॉर्टकट में मैंने आप लोगों को बता दिया है कि मैंने मॉर्निंग में क्या क्या किया है, वो व्लॉग में बता दिया। तो मैंने ये सारी चीज़ भी बाद में की, बट वो मैंने शूट नहीं किया है। और Friends थर्सडे है आज, तो मुझे करना है पूजा। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि थर्सडे और मंडे को मुझे थोड़ा टाइम लगता है पूजा करने के लिए। मैं पूजा डेली करती हूँ नहाने के बाद, बट छोटी सी पूजा होती है, लेकिन थर्सडे को और मंडे को थोड़ी सी थोड़ी सी बड़ी हो जाती है पूजा मेरी, इसलिए मुझे टाइम लग जाता है थर्सडे को और मंडे को। तो बस इसीलिए मैंने व्लॉग पूरा डिटेल में शूट नहीं किया। तो बस ये था आज का।
और मैंने ऐसे झटझट से निपटा लिए और उसके बाद में मैं अभी करने वाली हूँ पूजा। पूजा करने के बाद बस मुझे खाना खाना है, उसके बाद में मैं फ्री हो जाऊँगी। और पूजा और खाना ये दोनों होने के बाद पूरी फ्री हो जाऊंगी। फिर हम व्लॉग शूट करेंगे, शाम का व्लॉग शूट करूँगी मैं आप लोगों तक शेयर करने के लिए। तो देखते हैं शाम को क्या होता है, दोपहर को क्या होता है। अभी तो दोपहर हो ही गई है फ़िलहाल, साढ़े बारह एक बज ही गए हैं। तो चलते हैं हम, कर लेती हूँ मैं पूजा, उसके बाद करते हैं हम बातें।
और ये देखिए कुहू मैडम कर रही थी दादी के साथ में मस्ती, खेल रही थी, टाइम अच्छे से स्पेंड कर रही थी। और जो बहुत बड़ा सा टेडी बियर है उसके ऊपर बैठ के मम्मी उसे खिला रही थी, झुला रही थी। तो मैडम यहीं पे टेडी बियर के साथ खेल रही थी, देखिए कैसे। तो यहाँ पर शाम होने के बाद में शाम की मैंने पूजा वगैरह कर ली थी, मम्मी के पैर वगैरह लग रही थी मैं यहाँ पर। और उसके बाद मैं बनाऊँगी खाना। तो खाना बनाने के पहले मैं यहाँ पर जो बर्तन थे क्लीन करके रखे हुए थे वो बर्तन मैं अरेंज कर दूँगी अच्छे से, उसके बाद में बनाऊँगी मैं खाना। और ये है आटा। खाना बनाते वक्त मैं सब्जी और चावल बनाती हूँ, तब तक ये आटा मैं मम्मी को दे देती हूँ गूँथने के लिए, तो मम्मी अच्छे से मांड देती है आटा और तब तक का मेरा टाइम सेव हो जाता है। और खाना बनाते वक्त कुहू को आ रही थी नींद, तो पापा बस उसे पकड़ के सुलाने की कोशिश कर रहे थे यहाँ पर।
कुकू
वाह,
किसी दे दो,
किसी दे दो,
किसी दे दो, हाँ, किसी ऐसे देते हैं किसी। बाय कर दो, बाय जा रहे, बाय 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 जा रहे हैं हम, बाय बाय कर दो, बाय bye करो, bye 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 bye.
बाय कर लो, बाय बाय कर लो, बाय कर लो ना, बाय कर लो ना, bye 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 bye.
ऐसे कुहू की आदत है, कुहू हर दो तीन घंटे में खेलने के बाद सोती है, तो उसे दो तीन घंटे हो गए थे और उसकी आंखों से भी लग रहा था कि उसे नींद बहुत ज़ोर से आ गई है, इसलिए पापा उसे सुलाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर।
सो friends, हो गई है शाम, शाम के बज गए हैं पाँच। चाय वगैरह पी ली है मैंने और चाय वगैरह होने के बाद में अभी मैं जस्ट ऐसे बैठी थी तो मैंने सोचा चलो आप लोगों से बात कर लेते हैं। और चाय वगैरह होने के बाद अभी फ्री थी मैं, फ्री बैठी थी। तो देखते हैं शाम को, आज रात को, सॉरी रात को क्या खाना बनेगा। अभी तो कुछ भी कुछ भी डिसाइडेड नहीं है कि क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा। तो बस शाम को पूजा वगैरह होने के बाद में फिर मैं खाना बनाऊंगी। तो अभी तो मैं फ्री हूँ।
सो friends, मैं आप लोगों को बताना चाहती थी, एक्चुअली uh, मैं बता ही दूँ आपको कि मुझे बहुत कमेंट आ रहे थे कि मैं अपना HOME TOUR करवाऊँ, और HOME TOUR करवाना मैं खुद भी चाहती हूँ कि मैं आप लोगों से अपना घर पूरा शेयर करूँ कि कैसा है, कैसा दिखता है, क्या है क्या नहीं है, अपना HOME TOUR पूरा करवाऊँ आपको। मैं खुद भी चाहती थी कि आप लोगों से शेयर करूँ, बट uh, मेरा एक गोल है जो मैंने सेट करके रखा है ऐसा आ, कि मुझे one K at least one K subscribers complete करने हैं, उसके बाद में ही मैं अपना HOME TOUR करवाऊंगी और HOME TOUR करवा के आप लोगों को शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, ये पूरा डिपेंड करता है, सारी चीज़ें डिपेंड करती है सिर्फ और सिर्फ आप पर। तो बस मेरे जो वीडियोस एंड ब्लॉग्स आते हैं उसको प्लीज़ प्लीज़ एटलीस्ट अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ में शेयर करिए, Like ज़रूर करिए और जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए करिए, जिससे कि मेरे वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे, मेरा गोल अचीव हो जाएगा। तो मैं आप लोगों को अपना HOME TOUR करवाऊंगी और अपना घर पूरा शेयर करूंगी, कैसा दिखता है, कैसा है, क्या है, ये सब। तो बस मुझे यही बताना था क्योंकि मुझे बहुत कमेंट आ रहे थे कि मैं HOME TOUR करवाऊँ आप लोगों को, तो मैं ज़रूर करवाऊँगी, बस थोड़ा सा रुक जाइए। तो देखते हैं रात को क्या बनता है। रात की सब्जी वब्जी मैं मम्मी से पूछती हूँ क्या बनाना है क्या नहीं बनाना है, उसके बाद में हम लोग बनाएंगे खाना, जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी रात का व्लॉग।
सो, मैं यहाँ पर बना रही हूँ रात का खाना और रात के खाने में यहाँ बन रहा है कलीफ्लावर की सब्ज़ी। तो मैंने काट लिया है और इसे उबलने के लिए मैं यहाँ पर रखूँगी, क्योंकि ये बॉइल्ड हो जाएगी तो इसमें छोटी छोटी इल्लियाँ हों या फिर कुछ थोड़ी बहुत ख़राब हो तो वो निकल जाएगा इसमें से अच्छे से, अगर हम इसे अच्छे से बॉईल करते हैं तो गर्म पानी में। इसलिए मैंने यहाँ गर्म पानी से बॉईल करने के लिए रख दिया है कलीफ्लावर को। और यहाँ साइड में मैं काट रही हूँ इसके लिए इंग्रेडिएंट्स जो भी मुझे लगेंगे, जैसे प्याज, टमाटर, हरी मिर्च वगैरह, तो वही सब मैं काट रही थी यहाँ पर। तो एक तरफ मैं काट रही थी सब्ज़ी के लिए ये सारी चीज़ें और एक तरफ मैंने चढ़ा दिया था चावल, क्योंकि सब्ज़ी बनते तक के चावल बन जाएगा और फिर सब्ज़ी बनेगी। और एक साइड में मैं फिर बना लूँगी रोटियाँ, तो इसलिए मैंने एक साइड में चावल चढ़ा दिया था और यहाँ बना रही हूँ मैं सब्ज़ी। और देखिए किस तरह से उबल गई है ये और पूरी क्लीन हो गई है। इसमें का जो गंदा पानी है वो फेंक दूँगी मैं और उसके बाद में इसे मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो देखिए, और यहाँ पर इसका पानी फेंकने के बाद में मैंने इसे अच्छे से एक टुकनी में निकाल लिया है, जिससे कि इसका पानी पूरा निकल गया है और ये अच्छे से एकदम क्लीन हो गई है। और साइड में मैं यहाँ कर रही हूँ सब्ज़ी फ्राई, तो ऑलमोस्ट सब्ज़ी यहाँ फ्राई हो गई है। इसके बाद मैं बनाऊँगी यहाँ पर रोटियाँ, क्योंकि चावल तो मैंने पहले ही बना लिया था, उसके बाद सब्ज़ी फ्राई कर ली और अब बना रही हूँ मैं रोटियाँ। तो देखिए, और रेसिपी मैंने आप लोगों को इसलिए नहीं बताई क्योंकि ये सिंपल है, नॉर्मल है, जैसे दूसरी सब्जियां बनती है बस वैसे ही बनाते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों के साथ में इसकी रेसिपी शेयर नहीं की, बस ऊपर ऊपर से ही बता दिया कि मैंने क्या बनाया है आज। तो यहाँ पर बना लेते हैं रोटियाँ। सो वही सेम रोटियाँ वगैरह बनाने के बाद में पूरा काम किचन का हो जाता है कंप्लीट। तो बस वही क्लीन कर रही थी मैं, और क्लीन करने के बाद में देखिए मैं आई हूँ रूम में। रूम में पूरा मेसी पड़ा हुआ था, जो कपड़े थे शाम के सूखे वो कपड़े ला के रखे थे, जो कि पूरा रूम मेसी हुआ था। तो मुझे एक सा करना था, रूम अच्छे से क्लीन करना था।
सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? एक्चुअली अभी हो गई है रात, खाना वगैरह सब हो गया है, खाना बन गया, खाना हो गया, सब कुछ हो गया है और रात हो गई है, रात के बज रहे हैं दस। तो मैं व्लॉग अभी एंड करने वाली हूँ अपना यहाँ पर। और बस आप लोगों को बताना चाहती थी कि बस मैंने जो बताया है आज, क्योंकि आ, मुझे अपने वन के सब्सक्राइबर्स एटलीस्ट कंप्लीट करना है, ये मेरा गोल है, मेरा आ, मुझे अचीव करना है ये जो। तो प्लीज़ प्लीज़ मेरा मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करिए आप, जिससे कि मेरा ये गोल अचीव हो जाएगा, तो मुझे भी अच्छा लगेगा और आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। और ऐसा था मेरा आज का व्लॉग, सिंपल सा daily routine के साथ में, जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया, कुहू की मस्ती के साथ, मेरे साथ, फैमिलीज़ के साथ में कैसा क्या था, ये सारी चीज़ें। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरे इस मेरा ये व्लॉग अगर आपको पसंद आता है तो please please like and share करिए, और मेरे इस वीडियो को, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ करिए फ्रेंड्स, प्लीज़ करिए, जिससे कि आप लोगों को मेरे नए नए वीडियोज़ एंड ब्लॉग्स के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे और आप एंजॉयफुली मेरे वीडियोज़ देखते रहेंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय, thank you.